Hello everyone, Welcome to Success with Rye Academy, Current Affairs, Current Affairs में आज हम 26 जून 2019 के important questions को discuss करेंगे और इसमें उनी questions को लिया गया है जो exam के point of view से most important है हर question के साथ आपको important facts भी बताये जाएंगे जिसको आपको note करते हुए चलना है और वीडियो के last में आपसे question पुछा जाएगा जिसका answer आपको comment box के माध्धम से देना होगा इस वीडियो का PDF लिंक आपको description box और हमारे टेलिग्राम चैनल Success with Rai Academy से मिल जाएगा आप उसे वहाँ से download कर सकते हैं जो लग हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे subscribe कर लिजेगा bell icon को press कर लिजेगा ताकि आपको video का notification मिल सके और अगर आपको video अच्छा लगता है तो इसे like और share कर दीजेगा अब चलिए video को सुरू करते हैं सबसे पहले उस question का answer देख लेते हैं जो आपसे comment box के माध्धम से पूछा गया था question था अंतराश्टी योग दिवस कब मनाया जाता है options थे 20 जून, 21 जून, 22 जून या फिर 23 जून इसका right answer होगा second option 21 जून अंतराश्टी योग दिवस प्रतेक वर्स 21 जून को मनाया जाता है अब आज के questions को start करते हैं फर्स्ट question है विस्व बैंक द्वरा किस राज्जी को 147 मिलियन डॉलर का रिन दिया गया है इसका right answer होगा second option जारखंड भारत सरकार, जारखंड सरकार और विस्व बैंक ने 147 मिलियन डॉलर के रिन समझोते पर हस्ताक्छर किये हैं जारकंड सहरी सेवाओं जैसे पानी की आपूर्ती, सीवरेज, जल निकासी और सहरी सडक प्रदान करने के लिए रासी का निवेस करेगा यानि कि जो उसे रासी प्राप्त होगी वो इन सब कार्यों में निवेस करेगा अब ये रासी दी जारही है विस्व बैंक द्वारा, तो विस्व बैंक के बारे में जान लीजिए इसका मुख्याल है वासिंटन डी सी याने की अमेरिका में है इसकी स्थापना 1944 याने की 1944 में हुई थी और विस्व बैंक के अध्यक्ष है डेविट मलपास ये रासी प्रदान की जारही है जारकंड को तो जारकंड के बारे में जानने के लिए हम भारत का मैप देखते हैं देखें ये है भारत का मैप और इसमें जारकंड ये है जारखंड जारखंड की सीमा बिहार उत्तर प्रदेश चतिसगड उडिसा और पश्चिम बंगाल राज्य से लगती है यहां की कैप्टल है राची यहां की गवर्नर है द्रौपती मुर्म और यहां के जो मुख्य मंत्री है वो है रगुवर दास जारखंड के बारे में और important facts जान लीजिए जारखंड जनसंक्या की दरश्टी से भारत का चौदवा सबसे बड़ा राज्य है और छेतफल की दरश्टी से सोलवा सबसे बड़ा राज्य है यहां का लिंगा नुपात 947 महिलाएं प्रती हजार पुरुस पर है यहां की साक्छ जारखंड के important facts थे आप नोट कर लीजेगा अब नेक्ट कोशन पर आते हैं नेक्ट कोशन है केंद सरकार ने किस राज्य के लोगों को डीडी सेटप बॉक्स वितरित किये है इसका right answer होगा first option जम्मू कस्मीर भारत सरकार ने जम्मू और कस्मीर के सीमा वर्ती छेत्रों में रहने वाले लोगों को मुफ्त दूरदर्सन याने कि डीडी सेटप बॉक्स वितरित किये हैं कारकरम का आयोजन दूरदर्सन कस्मीर द्वारा किया गया था डीडी कस्मीर ने जम्मू छेत्र के लिए एक समाचार बुलेटियन डोगरी समाचार भी लांच किया है वर्तमान में केंद्रिय सूचना और प्रसारण मंत्री हैं प्रकास जावडेकर और ये सुधा दी जा रही है जम्मू कस्मीर राजी को तो जम्मू कस्मीर राजी के बारे में जानने के लिए हम भारत का मैप देखते हैं दीए भारत का मैप और इसमें जम्मू कश्मीर यह है जम्मू गवर्नर है सत्यपाल मलिक और वर्तमान में यहाँ पर राष्टपती सासन लगा हुआ है इसलिए यहाँ कोई मुख्यमंत्री नहीं है जम्मु कस्मीर के बारे में और important facts चान लीजे जम्मु कस्मीर जो की जनसंक्या की दरष्टी से भारत का उननीसवा सबसे बड़ा राज्य है और छेत्रफल की दरष्टी से पांचवा सबसे बड़ा राज्य है यहाँ का लिंगानुपात 883 मेलाएं प्रती हजार पुरुस पर है यहाँ की साक्चरतादर है 16.16 परतीसत जिसमें पुरुस साक्चरतादर है 16.75 परतीसत और मेला साक्चरतादर है 56.43 परतीसत यह इस question के important facts थे आप note कर लीजेगा अब next question पर आते हैं Next question है The New Delhi Conspiracy उपन्यास किसके दौरा लिखा गया है याने लिखी गई है इसका right answer होगा third option मिनाक्षी लेखी मिनाक्षी लेखी का पहला उपन्यास The New Delhi Conspiracy जल्दी प्रकाशित होगा और उन्होंने इसमें कृष्ण कुमार के साथ इसे लिखा है याने कि मंदत ली है कृष्ण कुमार की उपन्यास हारपर कॉलिंस दौरा प्रकाशित किया जाएगा next question पर आते हैं next question है किसे ICAO में भारत का प्रतिनीधी निउक्त किया गया है सबसे पहले आप ICAO का full form जान लीजिए इसका full form होता है International Civil Aviation Organization इसका full form होता है तो question है किसे ICAO में भारत का प्रतिनीधी निउक्त किया गया है इसका right answer होगा first option सैफाली जुनेजा वरिष्ट नौकर साथ सैफाली जुनेजा को सयुक्त राष्ट की संस्था International Civil Aviation Organization की परिशद में भारत का प्रतिनीधी निउक्त किया गया है वह वरिष्ट आयस अधिकारी आलोग सेखर का इस्थान लेंगी वर्तमान में सैफाली जुनेजा नागरिक उड्डियन मंत्राले में संयुक्त सचिव के रूप में स्कारिक कर रही है ICAO याने की International Civil Aviation Organization के अध्यक्ष है औलू मुईवा बुनाड अलूई और इसका मुख्याले कनाड़ा में है नेक्ट कोश्चन पर आते हैं नेक्ट कोश्चन है जापान ने भारत के किस राज्ज को एक सांती संग्रहाले प्रदान किया है इसका राइट एंसर होगा इसका rational second option मनीपूर जापान ने मनीपूर को उपहार सरूप एक सांती संग्रहाले प्रदान किया है जो दितिये विस्व युद्ध के भेंकर युद्धों में से एक की स्मृति पर बनाया गया है मनीपूर की राजधानी इंफाल से लगबग 20 किलो मीटर दच्छिन पश्चिम में लाल पहारी पर इंफाल सांती संग्रहाले के उद्धाटन में इंफाल की लड़ाई की 75 वर्जगाट को भी चिन्हित किया गया है अब यहाँ पर जापान और मनीपूर दोनों के बारे में जानने के लिए सबसे पहले हम मनीपूर के बारे में जानने के लिए भारत का मैप देखते हैं यह है भारत का मैप और इसमें मनीपूर यह है मनीपूर जिसकी सीमा नागालेंड, असम और मिजोरम राज़ से लगती है मनिपूर की कैप्टल है इमफाल यहां की गवर्नर है नजमा है पतुल्ला और यहां के मुख्य मंत्री है एन विरेन सिंग मनिपूर के और important fact जानिए जनसंक्या की द्रश्टी से मनिपूर भारत का 24वा सबसे बड़ा राज्य है और जनसंक्या चेत्रफल की द्रश्टी से भी 24वा सबसे बड़ा राज्य है यहां का लिंगा नुपात 997 महिलाएं प्रती 1000 पुरुस पर है यहां की साक्चरता दर है 76.94 पुरुस साक्चरता दर है 83.58 पुरुस साक्चरता दर है अब जापान के बारे में जानने के लिए वर्ल्ड मैप देखते हैं यह है वर्ल्ड मैप और इसमें जापान यह है जापान जापान की कैप्टल है टोक्यो यहां के प्रेसिडेंट है सिंजो अबे और यहां की करेंसी है येन अब नेक्ट कोशन पर आते है नेक्ट कोशन है IOC याने की International Olympic Committee ने अपना नया मुख्याले कहां खुला है इसका राइट एंसरों का थर्ड ओप्शन स्विजजर लेंड अंतराश्टी ओलंपिक समिती ने आपचारिक रूप से ओलंपिक खेलों को पुनर जीवित करने के ठीक 125 वर्स बाद स्विजजर लेंड में नया मुख्याले खोला है और ये मुख्याले खोला गया स्विजजर लेंड में तो स्विजजर लेंड के बारे में जानने के लिए वर्ल्ड मैप देखते हैं देखें ये है वर्ल्ड मैप और इसमें स्विजजर लेंड यह है स्विज्जर लेंड स्विज्जर लेंड की capital है burn यहां की currency है frank और यहां के president है ओली मावरूर यहां के president है और जो अगला Greece मकालिन Olympic होने वाला है वो 2020 में Tokyo याने की Japan की capital में आउजित होगा Next question है License life taught me unknowingly किसकी आत्म कथा है इसका right answer होगा फोर्थ option अनुपम खेल बालीवूड अबनेता अनुपम खेल अपनी आत्म कथा प्रकाशित करने वाले हैं और अनुपम खेल भारतिय फिल्म उद्योग में सबसे अधिक प्रसिद्ध अभिनेताओं में से एक हैं जिन्होंने भारत और पश्चिम भारत और पश्चिमी जो दोनों में कई भासाओं में यानि की 530 से अधिक फिल्मों में अभिने किया है नेक्ट कोशन पर आते हैं किस वर्ष तक वैश्चनो देवी मंदिर के लिए आपदा प्रतिक्रिया बल तयार किया जाएगा इसका राइट एंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन 2020 धार्मिक तीर्थ स्थल माता वैश्चनो देवी मंदिर को सितंबर 2020 तक एक समर्पित ग्रह आपदा प्रतिक्रिया बल मिल जाएगा स्री माता वैश्चनो देवी मंदिर बोड धर्म साला धर्मिस्थल के लिए समर्पित आपदा प्रतिक्रिया बल तयार करने के लिए 180 कर्मचारियों को प्रसिक्चित किया जाएगा या अपनी आपदा तयारियों के हिस्से के रूप में एक Emergency Operations Center भी स्थापित करेगा अब आज का Question जिसका Answer आपको Comment Box के माध्यम से देना है Question है RBI RBI के किस डिप्टी गवर्नर ने अपने पत से स्तीफा दे दिया है RBI के किस डिप्टी गवर्नर ने अपने पत से स्तीफा दे दिया है Options है MK Jain, VP Kanungo, Viral Aachar या फिर NS Visto Nathan ये आज के जाने कि 26 जून 2019 के Important Current Affair Questions थे I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो Like और Share कर दीजेगा अब वीडियो देखने के लिए धन्यवाद